नमस्कार, स्वागत है आपका jansatya News में और आपके साथ में हूँ फरहा सिद्दीकी। तो महामारी कोरोना वायरस अमेरिका पर कहर बनकर टूटा हुआ है, जिसे लेकर एक बार फिर से अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप चीन पर भड़क उठे हैं। अमेरिकी राष्ट्रपति ने साफ कह दिया है कि कोरोना जैसी गंभीर बीमारी के मामले में चीन ने जो लापरवाही की है, उसके बाद चीन के सामने बढ़े हुए अतिरिक्त टैक्स झेलने का ही एकमात्र रास्ता बच जाता है। ट्रंप ने ये बातें उस सवाल के जवाब में कही जिसमें चीन पर दंड स्वरूप टैरिफ बढ़ाने की बात कही जा रही थी। ट्रंप ने कहा कि निश्चित तौर पर यह एक विकल्प है। उन्होंने कहा कि हम लोग देख रहे हैं कि आगे क्या होने जा रहा है। चीन के नजरिए से बहुत कुछ हो रहा है, जो कुछ हुआ है निश्चय ही उससे हम लोग खुश नहीं हैं। सभी एक सौ बयासी देशों के लिए ये बुरा दौर है। इससे पहले एक टीवी इंटरव्यू में अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पॉम्पियो ने भी चीन पर कोरोना वायरस के मामले में जानकारी छुपाने का आरोप लगाया था। महामारी कोरोना वायरस से यूरोप में मरने वालों की संख्या एक लाख चालीस हजार के पार हो गई है। वहीं कोरोना वायरस के कारण दुनिया भर में मरने वालों की संख्या दो लाख पैंतीस हजार से ज्यादा हो गई है। इनमें से दो तिहाई सबसे बुरी तरह प्रभावित यूरोप से हैं। ये जानकारी जॉन्स हॉपकिंस यूनिवर्सिटी ने दी है। यूनिवर्सिटी के centre for system science and engineering की ओर से इकट्ठा किए गए आंकड़ों से पता चला है कि एक मई रात करीब भारतीय समय के मुताबिक ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर तक कुल अगर संख्या की बात करें तो दो लाख पैंतीस हजार दो सौ नब्बे लोगों की बीमारी से मौत हो गई है, जबकि कोरोना वायरस के संक्रमित मामलों की वैश्विक संख्या बत्तीस लाख छिहत्तर हजार तीन सौ तिहत्तर हो गई है, जिनमें से दस लाख उनतालीस हजार पाँच सौ अट्ठासी लोग संक्रमण मुक्त हो चुके हैं। आंकड़ों के मुताबिक दुनिया में अमेरिका अब कोरोना से सबसे ज्यादा प्रभावित देश है, जहां कोविड नाइन्टीन से मृतकों की संख्या तिरसठ हजार उन्नीस हो गई है और कुल संक्रमितों की संख्या दस लाख सत्तर हजार बत्तीस है। इनमें से एक लाख तिरपन हजार नौ सौ सैंतालीस लोग संक्रमण से मुक्त हो चुके हैं। इटली कोविड नाइन्टीन से दूसरा सबसे ज्यादा प्रभावित देश है, जहां सत्ताईस हजार नौ सौ सड़सठ लोगों की मौत के साथ ही दो लाख पांच हजार चार सौ तिरसठ लोगों के संक्रमित होने की पुष्टि हो गई है, जबकि पिछहत्तर हजार नौ सौ पैंतालीस लोग इस बीमारी से निजात पा चुके हैं। देश भर में जारी lockdown के बाद भी महामारी कोरोना वायरस की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। भारत में कोरोना मरीजों की संख्या सैंतीस हजार तीन सौ छत्तीस पर पहुंच गई है, जबकि कोरोना की चपेट में आकर एक हजार दो सौ अठारह लोगों की अब तक मौत हो गई है। राज्यों की बात करें तो कोरोना वायरस से संक्रमितों के मामले में महाराष्ट्र नंबर एक पर है, जबकि दूसरे नंबर पर गुजरात में सबसे ज्यादा मरीज हैं। महाराष्ट्र, दिल्ली, गुजरात में मरीजों का आंकड़ा तेजी के साथ बढ़ रहा है, जिसने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है। वहीं पीएम मोदी ने देश में कोरोना वायरस के बढ़ते मामलों को देखते हुए lockdown को दो हफ्तों के लिए और बढ़ा दिया है। हालांकि इस बार ग्रीन जोन के अलावा रेड और ऑरेंज जोन में कुछ शर्तों के साथ थोड़ी रियायतें भी दी गई हैं।
बात मनरेगा योजना की करें तो केंद्र सरकार lockdown के बावजूद ग्रामीण अर्थव्यवस्था पर फोकस कर रही है। इसके लिए केंद्र की फ्लैगशिप मनरेगा योजना ग्रामीण क्षेत्रों में घरों में बेकार बैठे 50 लाख लोगों को रोजगार मुहैया करा रही है। मनरेगा के तहत प्रधानमंत्री आवास योजना, स्वच्छता अभियान, तालाब खुदाई जैसी योजनाओं का काम जोरों शोर से चल रहा है। केंद्र सरकार ने मनरेगा के तहत छत्तीस हजार करोड़ रुपए पहले ही जारी कर दिए हैं। इसे देश में चल रहे lockdown के बीच ग्रामीण क्षेत्रों की अर्थव्यवस्था को गति मिलेगी। ग्रामीण विकास मंत्रालय के अधिकारियों ने बताया कि 20 अप्रैल से चुनिंदा क्षेत्रों में lockdown में छूट मिलने के बाद राज्य सरकारों से मनरेगा के तहत काम शुरू कराने का सुझाव दिया है। वर्तमान में लगभग 50 लाख ग्रामीण क्षेत्र के मजदूर कामगार मनरेगा के तहत आने वाले कामों को अंजाम दे रहे हैं। उधर कोरोना संक्रमण के दौर में भारत के जरिए दुनिया को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन दवा देना कारगर साबित हुआ है। ब्रिटेन में सत्ताधारी कंजर्वेटिव पार्टी कश्मीर मसले पर भारत के साथ रही है, लेकिन विपक्षी लेबर पार्टी ने इस मुद्दे पर पाक का साथ दिया है। अब दवा कूटनीति के बाद विपक्षी लेबर पार्टी के नवनियुक्त नेता कीर स्टार्मर ने कहा है कि वो कश्मीर या भारत के किसी भी संवैधानिक मामले में दखल नहीं देंगे। स्टार्मर ने साफ कहा है कि भारत में कोई भी संवैधानिक मुद्दा भारतीय संसद के अधीन आता है और कश्मीर भारत पाक का द्विपक्षीय मामला ही है। उन्होंने ये भी कहा कि हाल ही के हफ्तों में हमने देखा कि भारत और ब्रिटेन के बीच कितना अहम रिश्ता है। भारत ने मुश्किल वक्त में बेहद जरूरी पैरासीटामोल हमें दी है। आपको बता दें कि कोरोना महामारी से लड़ने में भारत ने कई देशों की मदद की है, जिसमें कई तरह के मेडिकल उपकरण और दवाइयां शामिल हैं। बात जम्मू कश्मीर की करें तो जम्मू कश्मीर के पुलवामा में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच भीषण मुठभेड़ हुई। बताया जा रहा है कि पुलवामा के डांगपोरा इलाके में दो से तीन आतंकी छुपे हुए हैं। सेना, सीआरपीएफ और पुलिस की साझा टीम ने आतंकियों को चारों तरफ से घेर लिया। दोनों तरफ से जबरदस्त फायरिंग की गई। आपको बता दें कि कोरोना के मुश्किल वक्त में भी जम्मू कश्मीर में आतंकी गतिविधियां कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। एनकाउंटर की खबरें लगातार सामने आ रही हैं। उधर जम्मू कश्मीर के बारामूला जिले में नियंत्रण रेखा पर पाकिस्तानी सैनिकों की तरफ से की गई गोलीबारी में घायल दो जवान शनिवार को शहीद हो गए थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन हमारे और वीडियोस देखने के लिए Jansatya News को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। नमस्कार।